Good morning guys, welcome back, welcome back to another vlog. कैसे हो आप सब? चलो आज सुबह सुबह उठ गए हैं हम, क्योंकि आज हम यहाँ से रवाना हो जाएंगे Kolkata के लिए। बस हम यहाँ पे breakfast करेंगे। और ये डेक एरिया फिर से आए थे हम सुबह। ये देखो बोटिंग कर रहे हैं लोग। सुबह भी एक टाइम है जिसमें आप बोटिंग कर सकते हो, पर हाँ हम बोटिंग किए नहीं, because एक तो है कि पेनी को लेके जाना था मुझे। I wanted to see how she would you know enjoy. पर फिर मुझे लगा कि अगर वो ऐसे कूद गई पानी में और मुझे नहीं पता है कि वो स्विम कर पाएगी कि नहीं। वैसे तो बोलते हैं कि dogs they can swim, you don't have to make them learn, पर फिर अलाउ भी नहीं करते। पर एक बार के लिए मैंने सोचा ज़रूर था। I have drop that plan. अब यहाँ पे हम उठ गए हैं and we are enjoying the view in the morning. It is really pretty. और यही चीज़ के लिए मैं Mandar Mani आती हूँ कि हाँ ऐसे होटल में बैठकर चाय पीते पीते आप समुंदर के जो ये व्यू है ना ये एंजॉय करो। और सबसे अच्छी बात यह है कि ना यहाँ पे क्राउड बहुत कम होती है। एंड यस, अगर ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा क्राउड है तो पता नहीं कैसा लगता। और यहाँ पे हमेशा से ही मैंने देखा है, अगर मतलब सीज़न भी है, जैसे अभी तो विंटर है लोग कम आते हैं, पर बरसात के टाइम पर या गर्मी में भी अगर लोग आते हैं तो ऐसा क्राउडेड नहीं हो जाता, आपको ऐसा सुना सुना ही मिलेगा Mandarmani. And that is what people likes about it. And इसी के वजह से लोग यहाँ आते हैं। जिन लोगों को सुना सुना नहीं पसंद वो लोग दीघा चले जाते हैं। अब चलो हम लोग आ गए हैं रेस्टोरेंट एरिया पर, चलो breakfast कर लेते हैं। वी आर हैविंग लूची आलू दम, मतलब पूरी सब्जी। Luchi and aloo dum is very famous in Bengal. नाश्ते में लोग लूची आलू दम खाते हैं। अब पहले के ज़माने में लोग रोज़ भी खाते थे तो चलता था, पर अब के ज़माने में तो ऐसा नहीं चलता ना। पूरी मतलब ऑयली है तो हर रोज़ नहीं खा पाते हैं। हर साल अष्टमी के दिन हम लोग लूची आलू दम खाते हैं, और बाकी कभी कभार अगर मन हुए तो। वैसे बचपन में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद थी पराठा, पूरी सब्जी, ये सब कुछ, पर अभी पता नहीं क्यों मुझे मतलब ऐसा मन ही नहीं होता है। कभी कभी मन होता है तो मैं खा लेती हूँ, इतना सोचती नहीं, इतना भी हेल्थ कॉन्शियस नहीं हूँ मैं। और वेट का तो मुझे कभी प्रॉब्लम रहा ही नहीं, वैसे भी वेट गेन होती नहीं है मुझे। तो चलो अभी पूरी सब्जी खा के हम आ गए हैं यहाँ पे डेक एरिया में। और आप लोग कभी कभी पूछते रहते हो, आप लोग सोचते हो कि मेरे साथ शायद कोई होता है फिल्म करने के लिए एंड ऑल, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम लोग खुद ही में मैनेज करते हैं। If there are other family members like of course my parents और my husband और any one for that matter. और जब मैं अकेली होती हूँ या अकेली कहीं जाती हूँ तो मैं खुद ही फिल्म करती हूँ, नहीं तो कभी कभार मैं स्ट्रेंजर से भी हेल्प लेती हूँ। तो वैसे ही मैनेज करती हूँ। अब यहाँ पे देखो हमारे ट्राईपॉड में हम लोग वो फ़ोन रख दिए थे and then I have a remote, उसके थ्रू हमने वीडियो ले लिया, मतलब उसके मदद से। और अभी यहाँ पे पापा हेल्प कर रहे हैं हम दोनों को वीडियो बनाने के लिए, इसीलिए आप हम तीनों को एक ही फ्रेम में बहुत कम दिखेंगे। और कहीं अगर जगह है मतलब मेरा ट्राईपॉड रखने का तो फिर हम तीनों भी कभी कभार वीडियो बना लेते हैं। तो हाँ ऐसे ही मैनेज करना पड़ता है। अब चलो हमारी जो भी सफ़र थी वो ऑलमोस्ट एक एंड पर आ गई है, अभी हम यहाँ से निकल जाएंगे। एंड ये जो वाटर है ना ये बहुत ही अच्छा लग रहा था देख के, and few people are boating. अब हम तो नहीं किए बोटिंग, पर दूसरों को देख के ही चले जाएंगे। एंड Yes, finally the weather today is quite good, मतलब धूप भी निकली है। एक दिन थोड़ा सा क्लाउडेड था वेदर। अब विंटर के टाइम पर क्लाउडी वेदर इतना अच्छा नहीं लगता, एक तो बहुत ज़्यादा ऐसे विंटर और फिर एक मतलब वेट सा feeling, you don't like it you know. Winter के टाइम पर ऐसे ड्राई फीलिंग चाहिए रहता है आपको एंड then warm feeling चाहिए रहता है ना। अब देखो पेनी ऐसे भगाती हुई लेके आई है यहाँ पर, पता नहीं क्यों उसको ये जगह बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे भी, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फ्लावर्स हुए हैं। And she literally like you know making me run in the morning. मेरा मॉर्निंग वॉक हो गया सीरियसली। मोस्टली जब भी हम कहीं जाते हैं तो पेनी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती है, पर जब उसको पता चलता है कि हम यहाँ से वापस चले जाएंगे तो थोड़ी सैड होती है। पर इस बार पता नहीं क्यों वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है आज भी, जबकि हम आज वापस जा रहे हैं। शायद उसको समझ नहीं आ रही है या तो उसको घर जाना है, I really don't know. Look at her what she is doing. Finally we are starting and अभी साढ़े दस बज रहे हैं, शायद हम डेढ़ दो बजे तक पहुंच जाएंगे। पर रास्ते में हाँ एक जगह है जहाँ पे हम रुकेंगे और चाय पियेंगे। हम लोग जब भी Mandar Mani या दीघा आते हैं उस जगह रुकते हैं, नाश्ता करते हैं, खाना खाते हैं। पर इस बार ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, हम बस वहाँ पे रुकेंगे, चाय पियेंगे और निकल जाएंगे। और ये सारे जो कॉटेजेस है आपको दिखाती हुई जा रही हूँ मैं लास्ट टाइम के लिए। और ये कॉटेजेस सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी मुझे क्योंकि this looks like शीशेल और फिर यहाँ पे पानी, मतलब there should be water. अभी वाटर नहीं है, अगर वाटर होती तो कितना अच्छा लगता और फिर मतलब यहाँ पे रहने को कितना मज़ा आएगा। नहीं, एक साइड पूरा ऐसे, अ, शीशे के बने हुए हैं and you can enjoy the view of this water, ऐसे बीच में बने हुए हैं। नेक्स्ट टाइम कभी आई ना मैं ज़रूर से पूछ के आऊँगी कि यहाँ पे पेनी को रहने के लिए अलाउ करेगा कि नहीं, तो फिर मैं ज़रूर से एक बार आना चाहूँगी और यहाँ पे रहना चाहूँगी। चलो अभी निकल जाते हैं। ये रास्ता थोड़ा सा अंडर कंस्ट्रक्शन है, शायद नेक्स्ट टाइम जब आऊँगी तब बन जाएगा। और अभी देखो दो लड़कियों को आप देखोगे ऐसे बाइसाइकिल में स्कूल जाते हुए। मैं भी ऐसे ही स्कूल जाती थी बाइसाइकिल में। Instead of green sari we use to wear red sari. ये देखकर ना मुझे थोड़ा सा नॉस्टैल्जिया फील हुआ। मैं सामने बैठी हूँ और पीछे में मम्मी और पेनी। पेनी को यहाँ पे थोड़ी सी नींद आ रही है, थोड़ी देर तो खड़ी थी, इधर उधर देख रही थी और अभी शायद पेनी को समझ आया कि हम वापस जा रहे हैं। तो उस-, वो जो एक्साइटेड थी कहीं और जा रहे हैं सोचकर, तो वो एक्साइटमेंट अभी कम हो गई है। Instead she is little sad. रास्ता थोड़ा खाली मिला हमको तो हम काफ़ी जल्दी पहुंच गए थे। मैं आपको पहले बताई थी कि एक जगह है जहाँ पे हम रुकेंगे। लंच तो हम घर जाके ही करेंगे, पर बस थोड़ा सा चाय पियेंगे। वैसे वो जगह बहुत फेमस है एंड वहाँ के वाइब बहुत पसंद है मुझे। पेनी को बहुत ही ज़्यादा नींद आ रही है, थोड़ी देर के लिए सो भी गई थी। And finally we have reach to Shere Punjab. तो ये Shere Punjab बहुत फेमस है, अगर आप बंगाल से हो तो आपको ज़रूर पता होगा। हम लोग बचपन में बहुत ही ज़्यादा आते थे यहाँ पे, मतलब जब भी ऐसा हाफ अ डे है आपके पास और कहीं जाना है तो ऐसे गेट टुगेदर के लिए आप यहाँ आ सकते हो। लंच करो, घूमो फिरो, बच्चों को लेके थोड़ी देर टाइम स्पेंड करो फैमिली के साथ। If you have half a day और आपको कहीं जाना है ऐसे फ्रेंड्स के साथ भी फैमिली के साथ भी आ सकते हो फ्रेंड्स के साथ भी आ सकते हो। मैं जब ट्रेनिंग कर रही थी मतलब मेरी कंपनी ज्वाइन करने से पहले Kolkata से जो तीन महीने के कोर्स की थी ना उस समय हम अपने बैचमेट्स के साथ दो बार आए थे और पता नहीं क्यों उस समय अलग ही मज़ा आती थी पता है पैसे भी नहीं थे हमारे पास और कहीं कहीं से पैसे जोड़ के फिर ऐसे प्लान करके कहीं आना। And that used to be so much fun you know मैं इतने बार यहाँ पे आई हूँ वो टाइम है जो मुझे सबसे ज़्यादा याद आती है and that was the most favourite time जब मैं वो दो बार दोस्तों के साथ आई। And this is the place जहाँ पे सब कोई बैठ के चाय पीते हैं। अर्ली मॉर्निंग बहुत अच्छा लगता है। अभी तो दोपहर के टाइम है तो इतना अच्छा नहीं लग रहा है। धूप है कड़क और शाम को भी बहुत अच्छा लगता है। ये जो बैठने की जगह है ना इसको ये पंजाब में फ़ेमस है। ऑफकोर्स ये Sehri Punjab है तो पंजाबी कुछ एलिमेंट तो होंगे। और इसको क्या बोलते हैं मैं वो भूल गई हूँ मुझे पता था बट then आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। हाँ फिर हम चाय पिए यहाँ के चाय भी फ़ेमस है। और ये जगह ऐसा है ना कि शाम को ऐसे लाइन लग जाती है गाड़ियों की और आपको लिटरली वेट करना पड़ेगा अंदर आने के लिए। पहले जब हम आते थे ना तो गाड़ी बाहर पार्क करना पड़ता था और कभी कभार ऐसा होता था कि जगह नहीं मिलती तो बहुत दूर छोड़ के आना पड़ता था गाड़ी पर। अभी ना यहाँ पे ये लोग अंदर पार्किंग बनाए हैं and they have made it quite huge. यहाँ पे बहुत सारे कार अकोमोडेट कर सकते हो साथ में तो वो जो प्रॉब्लम थी अभी पूरी रिजॉल्व हो गई है। और अगर आप चाय पीने के लिए भी आते हो तो आप गाड़ी यहाँ पे पार्क कर दो and it's free of cost of course. And Penny को भी उतारिए मैं यहाँ पे कि चलो थोड़ा देर ऐसे घूम लो क्योंकि अभी और एक घंटे लगेंगे हमको, दो घंटे लगे यहाँ तक पहुँचने के लिए and one more hour to reach Kolkata. अब यहाँ से शायद आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग भी सकता है क्योंकि यहीं से ट्रैफिक स्टार्ट होती है। अभी तक तो हमें ट्रैफिक नहीं मिली थी, होपफुली ट्रैफिक कम मिलेगा because um, अभी जब वापस आते हैं ना तब जल्दी आना, मतलब जाते समय थोड़ा टाइम भी लगे चलेगा पर जब वापस आते हैं तब जल्दी आना पसंद करते हैं ना हम। अभी यहाँ से निकल रहे हैं, चाय पिए, बस हाफ एन आवर ऐसे ही रुके थे हम। And yes my mom came after very long, जैसे मम्मी हर जगह मैं बोली भी Mandar Mani में बहुत सालों के बाद आए हैं मम्मी। और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं दक्षिणेश्वर। ज़्यादा ट्रैफिक नहीं मिली और दक्षिणेश्वर से थोड़ा ट्रैफिक मिला हमारे घर तक। और ये कुछ चार से पाँच किलोमीटर रास्ता है पर ये जगह बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहती है हर समय, I don't know why. और आफ्टर उनके बाद मतलब शाम को तो बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक हो जाती है। कभी कभार मेरे मम्मी पापा इसी रास्ते से आते हैं, उन लोगों को घर से आते हुए तीन साढ़े तीन घंटे लग जाते हैं, जो कि बस डेढ़ और पौने दो घंटे के रास्ते है। और अभी यहाँ पे आने के बाद हम लंच कर लिए हैं and Penny and dad is sleeping. My dad has drive the car, of course I can understand वो टायर्ड थे, पर पेनी क्यों टायर्ड हो गई मुझे नहीं पता। पेनी और गहरी नींद में सो रही है देखो। अभी मैं जा रही हूँ shower लेने क्योंकि कल अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट है और अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट से पहले मैं शैम्पू नहीं कर पाऊंगी, तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली मुझे शैम्पू करना है। ऐसे तो मैं shower ले लेती हूँ पर शैम्पू करने से पहले ना बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है क्योंकि एक तो मैं सर पे गर्म पानी नहीं डालती हूँ, उससे मुझे बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होती है और मैं फेस वॉश करने के लिए भी गर्म पानी यूज़ नहीं करती। मैक्सिमम ऐसा है कि अगर बहुत ज़्यादा ठंडा है पानी तो थोड़ा सा एक मतलब एक मग या दो मग गर्म पानी मैं मेरे टब में मिला लेती हूँ। Even though I have a shower पर देन मैं ऐसे टब में ही पानी लेके shower लेना पसंद करती हूँ, क्योंकि उससे आपको समझ आती है कि कितना पानी आप मतलब यूज़ किए हो। और थोड़ा सा ध्यान रखना ज़रूरी है, कोई भी चीज़ अनलिमिटेड नहीं है। अगर अभी से ध्यान नहीं रखेंगे हम तो एक दिन ख़त्म हो जाएगी। और शायद हमें लग सकता है कि हमारे लाइफ में नहीं, शायद बाद में होगा, पर ऐसा नहीं है। हमारे लाइफ में भी हम बहुत कुछ देख रहे हैं जो हम सोचे थे कि बाद में देखेंगे। So yes we all should be careful so that हम we can sustain a lil more you know चलो अभी सीरम लगा लेते हैं और फिर थोड़ी देर के लिए मैं बालों को ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये एयर ड्राई हो जाए। मम्मी ऑलरेडी चाय बना के लेके आ गई हैं और हमारे पास सारे सेम सेम कप्स है। पता नहीं क्यों मम्मी ऐसे तीन अलग अलग कप में चाय लेके आती है। मैं मम्मी को बोल रही थी कि ऐसे अलग अलग क्यों लेके आए, क्योंकि मैं थोड़ा ज़्यादा चाय पीती हूँ, मेरे पापा को बहुत ही कम चाय चाहिए होता है और मम्मी को ऐसे मीडियम अमाउंट चाहिए होता है, इसलिए शायद उन्होंने ऐसे तीन कप में लेके आए। But then doesn't look good you know. मैं बोलती हूँ कि मेरे पास चार चार पीसेस है, मतलब कभी कभार अगर सेट में छः पीसेस आते हैं तभी मैं खरीदती हूँ, नहीं तो मैं फोर पीसेस खरीदती हूँ, क्योंकि हमारी छोटे फैमिली है तो फोर पीसेस इनफ होती है। पर पता नहीं क्यों मम्मी को ऐसा ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे चाय के साथ हम क्या खा रहे हैं, हम खा रहे हैं झाल मूढ़ी। तो हाँ, ये पफ राइस है और साथ में ये थोड़ा सा ऐसे मसाला, मसाला मतलब क्या है इसके अंदर मैं बोलती हूँ, इसके अंदर है पीनट्स, फिर चना और थोड़ा सा क्यूकम्बर, अनियन एंड थोड़ा सा मिर्ची, शायद थोड़ा मस्टर्ड ऑयल भी डालते हैं। इसको मिक्स करके हम ऐसे खा रहे हैं चाय के साथ। ये भी बहुत फेमस है इन बंगाल, झालमुड़ी एवरीबडी नोज। मैं ऐसे मम्मी पापा आने से पापा लेके आती है, पापा के फेवरेट है। कभी कभार मैं खा लेती हूँ, पर ऐसा भी नहीं है कि हाँ मुझे इतना ज़्यादा पसंद है कि मैं खुद से जाके खरीद के लेके आऊँगी। आई थिंक ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जिसके लिए मैं ऐसे खुद से जाऊँ और लेके आऊँ type, you know. I can have like dal chawal and smash potato every day, three sixty five days as well. बस मैं गोलगप्पे खाने जा सकती हूँ। गोलगप्पे ऐसे हैं कि ना एक बार नाम ले लो तो बस मेरे को ऐसा होता है कि और रहा नहीं जाता है। देख लूँ तो ऑफकोर्स मुझे जाना ही है, पर कभी कभार अगर कोई ऐसे बातें कर रहे हैं, फ्लाइट में कुछ बातें हो गई गोलगप्पे के, तो मुझे चाहिए रहता है गोलगप्पे, पता है। कभी कभी ऐसा होता है कि मैं फ्लाइट से वापस आके जल्दी में यूनिफॉर्म चेंज करके मेकअप भी रिमूव नहीं करती हूँ, मैं गोलगप्पे खाने चली जाती हूँ। और एक बार ऐसा भी हुआ कि मैं खाने के लिए गई और फिर देखा कि जो गोलगप्पे वाले होते हैं ना वो वहाँ पे उस दिन नहीं थे। मुझे बहुत दुख हुआ और थोड़ा देर में घूम के भी आई, कहीं और भी नहीं मिला था मुझे। चलो अमेज़न से कुछ पार्सल आया था वो खोल लेती हूँ। पेनी भी आई है हेल्प करने के लिए। मैं बता देती हूँ क्या मंगवाई थी। ये टेम्पर ग्लास है मेरे आईफोन के लिए। मैं ना लोकल शॉप से वन फिफ्टी रुपीज़ में खरीदी थी। दो टूट गया है ऑलरेडी। वो मतलब जिस दिन लगाती हूँ उसी के दो दिन के अंदर अंदर इधर उधर कहीं टूट जाती है और उसका ग्लू भी अच्छा नहीं है। जब भी मैं ट्राईपॉड पर लगाती हूँ वो ना ग्लास जो है वो आधा ऐसे मतलब निकल जाता है and then it creates a lot of bubble inside. तो हाँ वो अच्छी नहीं है। ये काफ़ी महंगी थी इसलिए मैंने सोचा कि नहीं मैं अभी सस्ता वाला लेके देखती हूँ, पर दो टूट गए हैं ऑलरेडी, सो नो पॉइंट, इसलिए मैं ये मंगवा ली थी। And this one of my friend has recommended. उसके पास भी आईफोन है, उसने ख़रीदा है, ये बहुत ही अच्छा है। इसके साथ दो आई थी। आपको मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह मेंशन कर दूंगी, पर हाँ ये काफ़ी महंगा है, बट हाँ ये बहुत ही अच्छा है। अभी ये लगाने के बाद इसका जो इंस्ट्रक्शन वगैरह है थोड़ी सी मुझे समझने में टाइम लगा, पर somehow I could manage to kind of put it. And इसके साथ जो टूल्स आती है ना वो भी बहुत यूज़फुल है, बबल्स भी फॉर्म होती है तो उसको आप उस टूल्स के मदद से निकाल सकते हो। और इसका ग्लू भी बहुत अच्छा है, ट्राईपॉड में लगाने के बाद ये ऐसे फुल नहीं जाता है एंड बबल्स भी क्रिएट नहीं होता। So I am really happy with the product even though it was quite expensive. पर इसके साथ दो आई हैं तो एक मैं लगाई हूँ अभी, मतलब इसके अंदर और एक है। चलो अभी ना मैं सो रही हूँ बिकॉज सुबह अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट है and my husband came little late, he will eat and he will also sleep after some time, पर अभी काफ़ी लेट हो चुकी है। So I am going to sleep. Good night guys, bye bye. आप अपना ध्यान रखना, मैं मिलूंगी आपके साथ फिर से। Take care.